नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द लेकर आने वाला हूं Redmi Note 8 और साथ में जो है Galaxy M01 की कंपैरिजन की वीडियो। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं दोनों ही मॉडल्स को आपस में कंपैरिजन कराने वाला हूं। हालांकि फीचर्स में आपको एक अच्छा खासा अंतर देखने को मिलेगा, लेकिन मैं आपको बता दूं जो Note 8 की प्राइस रहती है, हालांकि अभी तो काफ़ी ज़्यादा ऊपर चली गई है, लेकिन एक ज़माने में ये आपको आराम से 9000 के आसपास देखने को मिल जाता था। अगर आप इसे सेल वगैरह से लेते थे तो वहां पर आपको इंस्टेंट डिस्काउंट वगैरह लगा के आपको नौ साढ़े नौ के आसपास मिलता था। आ, लेकिन अगर हम बात करते हैं M01 की, तो इसकी प्राइस भी लगभग वही है। आ, हो सकता है आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कहीं देखने को मिल जाए, लेकिन मैं प्राइस में बहुत बड़ा अंतर यहाँ पर नहीं मानता हूँ। तो ऐसे में कहाँ पर फीचर्स में डिफरेंस आने वाला है और आपके लिए कौन सा मॉडल बेहतर रहेगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये फोन्स मुझे मिले हैं DKG MOBILES की तरफ से, तो अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इनके लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट कराते हैं दोनों को ही कंपेयर और देखते हैं कि कौन सा मॉडल आपके लिए सबसे ज्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट है कि फटाफट चैनल को सब्सक्राइब मार दो, वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक जरूर से मार देना। तो दोस्तों, यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं Redmi Note 8 का ये बॉक्स और साथ में रहता है Samsung Galaxy M01। अ, सबसे पहले यहाँ पर पैकिंग की बात कर लेते हैं तो Redmi Note 8 की एकदम जो है जो Redmi की ट्रेडिशनल पैकिंग आती है वही यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। बॉक्स एकदम सिंपल सा रहता है। बैक सेक्शन पर आपको कुछ डिटेल वगैरह दे रखी है। 48 मेगापिक्सल का AI quad camera है, 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है और स्नैपड्रैगन छह सौ पैंसठ ए आई ई प्रोसेसर देखने को मिलता है। डिटेल तो और भी बहुत सारी हैं, लेकिन इनके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले यहाँ पर अब हम लोग देख लेते हैं आगे चलकर सैमसंग को। तो Samsung Galaxy M01 का यहाँ पर जो बॉक्स रहता है काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट सी पैकिंग रहती है, बॉक्स भी कंपैरेटिवली छोटा रहता है आपका और बैक सेक्शन पर आपकी कोई भी डिटेल नहीं दे रखी होती है। लेकिन इस दोनों ही बॉक्सेस की एक खास बात ये रहती है कि ये बॉक्सेस आपकी मेड इन इंडिया रहते हैं। कि यहाँ पर तो आपको साफ ही साफ साफ देखने को मिल जाएगा मेड इन इंडिया का टैग, लेकिन यहाँ पर सैमसंग के बॉक्स पर भी आपको साइड में यहाँ पर लिखा हुआ दिख जाएगा कि ये फोन जो है आपका इंडिया के अंदर ही मैन्युफैक्चर हुआ है। तो इसे आप एक बार चेक कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर मैं आपका कंफ्यूजन एक बार दूर कर देता हूँ। हालांकि सबको पता है ये बात कि जो MI है वो आपकी एक चाइनीज ब्रांड है और जो सैमसंग है ये आपकी कोरियन ब्रांड रहती है, लेकिन दोनों ही फोन आपकी इंडिया के अंदर बने हैं, तो आप एक तरीके से मेड इन इंडिया दोनों में से किसी को भी सिलेक्ट करेंगे तो वो बेहतर ही रहेगा। फटाफट बॉक्सेस को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको एक छोटा सा सेक्शन मिल जाता है। सेम वही यहाँ पर सैमसंग में भी आपका रहता है कि आपको एक अंदर छोटा सा सेक्शन देखने को मिल जाएगा। इन सेक्शन की बात करते हैं, सबसे पहले Redmi Note 8 को बाहर निकालते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको एक छोटी सी सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ ये आपका कुछ बेसिक सा पेपर वर्क रहता है। पेपर वर्क तो कुछ खास काम का होता नहीं है, इसलिए इसे, इसे साइड में रख लेते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं ये जो आपको दे रखा होता है केस कवर, इसके बारे में अभी हम लोग बात करेंगे। इससे पहले सैमसंग को बाहर निकाल लेते हैं और एक चीज़ तो क्लियर हो गई है कि भाई यहाँ पर जो हिसाब से ये पतला है तो यहाँ पर आपको केस कवर तो बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको मिल जाता है कुछ अंदर बेसिक सा पेपर वर्क जो कि आप देख सकते हैं, जो कि कुछ खास काम के होते नहीं है। तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर एक चीज़ एक्सेस मिल जाती है Note 8 में, वो रहता है केस कवर और इसकी क्वालिटी एक एवरेज क्वालिटी आप कह सकते हैं। हालांकि ठीक रहेगा, अगर आपके पास कवर नहीं है फिलहाल तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको M01 के लिए अलग से ही कवर खरीदना पड़ेगा। फिलहाल अभी फ़ोन को निकाल कर साइड में रखते हैं क्योंकि एसेसरीज के बारे में पहले बात करना होगा कि भाई एसेसरीज में क्या-क्या डिफरेंसेस रहते हैं। हालांकि फ़ोन में काफ़ी बड़े-बड़े डिफरेंसेस हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर जो बात करना होगा डिटेल में वो सबसे पहले एक एक करके ही करते हैं हम लोग। यहाँ पर चार्जर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर आपको जो है ब्लैक कलर का चार्जर देखने को मिल गया है MI में, और सैमसंग में आपको ये छोटा सा कॉम्पैक्ट सा चार्जर देखने को मिल जाता है जो कि आपका व्हाइट कलर में रहता है। आउटपुट रेटिंग के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर लुक काफी ज्यादा डिफरेंस रहते हैं। सबसे पहले यहाँ पर चार्जर की बात करते हैं तो यहाँ पर आउटपुट रेटिंग देखी जाए अगर नोट 8 वाले चार्जर की तो यहाँ पर 5 वोल्ट 3 एम्पेयर, 9 वोल्ट 2 एम्पेयर और 12 वोल्ट 1.5 एम्पेयर की आउटपुट रेटिंग देखने को मिलती है। कहीं ना कहीं ये चार्जर आपका 18 वॉट का फास्ट चार्जर हो जाता है और इस चार्जर पर भी आपको मेड इन इंडिया देखने को मिलेगा, तो ये भी कमाल की बात रहती है। लेकिन सैमसंग की बात करते हैं, बेहद कॉम्पैक्ट सा चार्जर रहता है और यहाँ पर आउटपुट रेटिंग 5 वोल्ट 1 एम्पियर की रहती है, यानी कि एक तरीके से स्टैंडर्ड चार्जिंग को सपोर्ट करेगा और इस चार्जर पर भी आपको मेड इन इंडिया लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। तो बड़ी ही कमाल की बात रहती है, ब्रांड कोई भी हो लेकिन है तो मेड इन इंडिया ही। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो चार्जर में आपको काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस देखने को मिल गए हैं। केबल्स की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे दोनों ही ब्रांड्स के अंदर। आ, सबसे पहले अगर हम नोट 8 की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको टाइप सी देखने को मिल जाती है जो कि आपकी ये रहती है छोटी सी, और ओवरऑल क्वालिटी यहाँ पर बेहतरीन देखने को मिलेगी। साथ ही अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सैमसंग की तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी केबल देखने को मिल जाती है जो कि कहीं ना कहीं आपकी कमाल की रहेगी देखने में। तो एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, दोनों में ही चार हज़ार एम एच की बैटरी है, लेकिन कहीं ना कहीं 18 वाट की फास्ट चार्जिंग आपको मिल गई है नोट 8 में, और सैमसंग में आपको स्टैंडर्ड चार्जिंग देखने को मिलेगी। तो ये थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पर रहता है कि काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस हैं यहाँ पर। अंदर की तरफ आपको एक छोटी सी सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाएगी सैमसंग में, जिसे मैं बाहर ही निकालता हूँ। फटाफट सामान को साइड करते हैं, टेबल एकदम भर गई है। उसके बाद बात करते हैं इन दोनों ही फोन्स के बारे में डिटेल से। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों ही फोन हमारे सेटअप हो गए हैं। एक तरफ रहता है आपका Redmi Note 8 और दूसरी तरफ Samsung Galaxy M01। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग इनकी डिस्प्ले में अंतर को देखते हैं कि क्या-क्या डिफरेंसेस रहते हैं। तो Redmi Note 8 के साइज को आप देख रहे होंगे क्योंकि यहाँ पर जो डिस्प्ले रहती है वो आपकी 6.30 इंचेस की रहती है। M01 की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 5.71 इंचेस की एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, यानी कि एक अंतर तो यहाँ पर आपको तुरंत ही देखने को मिल गया है। जो आपकी नोट 8 में डिस्प्ले रहती है वो आपकी फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन की रहेगी। साथ ही यहाँ पर अगर हम बात करते हैं M01 की तो यहाँ पर आपको एच डी प्लस रेजोल्यूशन देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ से आपको एक बड़ा अंतर देखने को मिल जाएगा। ऊपर की तरफ दोनों में ही वाटर ड्रॉप नॉच दे रखी होती है, जहां पर रहते हैं आपके सेल्फी कैमरास। यहां पर भी आपको अंतर देखने को मिलेगा क्योंकि नोट 8 में आपकी ये 13 मेगापिक्सल के होते हैं, लेकिन यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी M01 में ये आपके 5 मेगापिक्सल के रहेंगे। तो क्वालिटी को तो अभी हम लोग बाद में जाकर ऑब्जर्व करेंगे, लेकिन फिजिकल ओवरव्यू की बात करते हैं तो साइड में आप देख सकते हैं दोनों में ही पावर बटन दे रखी होती है। और दोस्तों यहाँ पर आप M01 में सिम स्लॉट दे रखे हैं जो कि आपके यहाँ पर दूसरी तरफ रहेंगे, लेकिन यहाँ पर आपकी जो है वॉल्यूम रॉकर्स दे रखे होते हैं नोट 8 में, जो कि सैमसंग में आपके दूसरी तरफ रहते हैं, यानी कि एक थोड़ा सा अंतर है यहाँ पर फिजिकल बनावट में इनकी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नोट 8 में आपको सिम स्लॉट दे रखा है जो कि आपका डेडिकेटेड सिम स्लॉट रहेगा। अपर सेक्शन की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर आपको दो चीजें देखने को मिल जाती हैं नोट 8 में, जो कि यहाँ पर सबसे पहले रहता है आपका आईआर सेंसर। आईआर सेंसर आपका रिमोट के लिए काम करेगा जो कि आपको नोट 8 में दे रखा होता है, और यहाँ पर आपका छोटा सा सेकेंडरी माइक दे रखा होता है जो कि नॉइस कैंसिलेशन के लिए रहता है। अगर हम M01 की बात करें तो यहाँ पर आपका ऑडियो जैक होता है जो कि आपका नोट 8 में नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं, टाइप सी यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है, एक छोटा सा माइक देखने को मिलता है और साथ ही साथ यहाँ पर आपको ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाता है। तो ये कमाल की बात रहेगी। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर M01 की, तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा माइक देखने को मिलता है और साथ ही साथ ये आपका माइक्रो यूएसबी पोर्ट रहता है। तो कहीं ना कहीं आपको स्पीकर ग्रिल मिसिंग देखने को मिल रही होगी जो कि आपकी सैमसंग में पीछे की तरफ रहती है। तो ये छोटा सा स्पीकर आपको दे रखा है। तो कमाल की बात यहाँ पर ये रहती है कि सैमसंग का जो लुक आ रहा है वो बहुत ही ज़्यादा डिसेंट लुक आ रहा है। वहीं रेडमी की अगर हम बात करते हैं तो गोरिल्ला ग्लास की प्रोडक्शन है, एक शाइनी लुक है यहाँ पर रेडमी का, तो ये एक बड़ा अंतर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन चूंकि प्राइस में बहुत बड़ा अंतर मैं यहाँ पर नहीं कहूंगा, तो ऐसे में फीचर्स में काफी बड़े अंतर यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। तो कैमरे में डिफरेंसेस की बात करते हैं तो कैमरे में आप देख पा रहे होंगे सेटअप में एक बहुत बड़ा अंतर रहता है। आप देख सकते हैं कि क्वाड कैमरा सेटअप आपका नोट 8 में है, लेकिन M01 में आपके डुअल कैमरास हैं। हालांकि यहाँ पर सेटअप आपको ट्रिपल कैमरास जैसा ही देखने में लग रहा होगा, लेकिन डुअल कैमरास रहते हैं। सबसे पहले नोट 8 की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 48 + 8 + 2 + 2 मेगापिक्सल के कैमरास रहते हैं जो कि आपके उभरे हुए थोड़े से रहेंगे। साथ ही बगल में आपको एक छोटा सा एलईडी फ्लैश दे रखा होता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम M01 की बात करें तो यहाँ पर आपके जो है 13 + 2 मेगापिक्सल के कैमराज रहते हैं। साथ ही नीचे की तरफ आपको एक एलईडी फ्लैश दे रखा होता है, ये एकदम सीध में दे रखा होता है जैसे कि ट्रिपल कैमरा वाला लुक आता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पर नोट 8 में आपको दे रखा है, लेकिन सैमसंग में ये चीज़ मिसिंग होती है, तो ये चीज़ आपको देखने को यहाँ पर मिलेगी जो कि मेरे हिसाब से एक बड़ा अंतर रहता है। फिलहाल अब हम लोग चलते हैं फटाफट दोनों ही फोन के अंदर और बात करते हैं जाकर भाई इनकी ओवरऑल टेक्निकल कॉन्फ़िगरेशंस के बारे में। तो चलते हैं फटाफट दोनों के ही अबाउट फोन और देखते हैं चल के कि क्या खास रहता है इन फोन में आपके लिए। तो दोस्तों यहाँ पर ये रहते हैं दोनों के अबाउट फोन। यहाँ पर सॉफ्टवेयर के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह दे रखी हैं। हो सकता है आपको यहाँ पर साफ साफ हो सकता है ना दिख रही हो, तो मैं कैमरा को थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं कि कमाल की आपको देखने को मिलेगी। हालांकि ब्राइटनेस यहाँ पर एकदम थोड़ी सी ज़्यादा है, तो ब्राइटनेस मैं यहाँ पर थोड़ी सी कम कर लेता हूँ दोनों ही मॉडल्स की, जिससे कि आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाए साफ साफ एकदम।
आ, लेकिन फिर भी मैं आपको फटाफट बता देता हूँ कि क्या क्या डिफरेंसेस रहते हैं। सबसे पहले आप डिस्प्ले में आप अंतर को देख सकते हैं कि यहाँ पर कलर कॉन्ट्रास्ट दोनों के अलग अलग आ रहे हैं। साथ ही अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर आपको मॉडल वगैरह की डिटेल वगैरह दे रखी है। यूआई की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको एम आई यू आई देखने को मिलता है Redmi Note 8 में। सैमसंग में आपको वन you आई देखने को मिल जाता है, आपको लिखा भी है वन you आई आपको दे रखा होता है वर्जन 2.0 यानी कि अपडेटेड रहता है फिलहाल अभी। तो ये एक कमाल की बात रहती है। सैमसंग ने जो अपना पर्सनलाइज यूआई है वो यहाँ पर आपको दे रखा है। एंड्रॉइड वर्जन की बात करें यहाँ पर तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एंड्रॉइड वर्जन 10 देखने को मिलता है और ठीक यहाँ पर आपको एंड्रॉइड 9 पाई देखने को मिलता है Redmi Note 8 में। तो ये एक बड़ा डिफरेंसेस आप कह सकते हैं, लेकिन Note 8 में हो सकता है आपको आगे अपग्रेड्स देखने को मिल जाएं, तो ये एक चीज़ यहाँ पर रहती है। तो आपने अगर यहाँ पर देखा होगा कि भाई इनके एंड्रॉइड वर्जन तो अलग अलग रहते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर प्रोसेसर में भी आपको एक बड़ा अंतर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि स्नैपड्रैगन 665 आपका दे रखा होता है यहाँ पर Note 8 में, और M01 में आपको स्नैपड्रैगन 439 प्रोसेसर दे रखा होता है, जो कि एक बड़ा अंतर मुझे तो कम से कम यहाँ पर समझ में आ रहा है। बाकी डिफरेंसेस तो और भी काफ़ी सारे टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में हैं जिन्हें कि आप चेक कर सकते हैं, लेकिन बेसिकली अगर देखा जाए जो नॉर्मल आदमी यूज़ करता है तो, तो अगर वो इन सब चीज़ों पर ध्यान दे तो उसे काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब चलते हैं कैमरा की बात करते हैं, जहां पर बड़े डिफरेंसेस आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन अभी हम लोग चलते हैं नॉर्मल मोड पर फोटोज क्लिक करते हैं। तो पहले इनके जो फ्रेम साइज है वो लगभग इक्वल कर लेते हैं, थ्री टू फोर पे मैं दोनों को ही ले आता हूँ। इसके बाद मैं इमेजेस को क्लिक करता हूँ। हालांकि अभी आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर अभी आपके जो ब्राइटनेस है उनमें आपको एक डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे, क्योंकि ब्राइटनेस ऊपर नीचे है। लेकिन पहले फोटोज़ को क्लिक कर लेते हैं, उसके बाद ब्राइटनेस को भी बराबर कर लेंगे। यहाँ पर फ्लैश ऑन था तो फ्लैश बंद कर लेते हैं। तो अभी ये हमारी एकदम नॉर्मल मोड पर फोटो क्लिक हो गई है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों ही फोटोज़ आपको देखने को मिल रही होंगी। अब यहाँ पर ब्राइटनेस को बढ़ाते हैं और डिस्प्ले का कमाल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। हालांकि दोनों ही आपकी आईपीएस एलसीडी पैनल पर रहते हैं, लेकिन एक कहीं ना कहीं छोटी सी बात आ जाती है एच डी प्लस और full H D plus resolution को देकर। तो आप देख सकते हैं कि Note 8 में काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनेस आपको देखने को मिल रही होगी, जो कि M01 में आपको देखने को नहीं मिली है। कहीं ना कहीं हल्की सी डलनेस आपको फील हो रही होगी M01 में। लेकिन एक बात जो मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि ओरिजिनलिटी प्रेफरेंस अगर देखा जाए तो M01 आपको ज़्यादा दे रहा है। दोनों ही कैमरा में एक चीज़ जो मुझे इक्वल लगी है वो रहता है यहाँ पर इनकी शार्पनेस। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा क्लियरिटी के साथ यहाँ पर आपको शार्पनेस देखने को मिली है। हालांकि चाहे हम आ, बात करें M01 की या फिर Note 8 की, यहाँ पर कैमरा भी बिल्कुल एकदम बारीकी से कैप्चर कर रहा है हर एक चीज़ को डिटेल से। तो यहाँ पर ये चीज़ मुझे थोड़ी सी इंटरेस्टिंग लग जाती है। आ, लेकिन एक अभी चीज़ बाकी है, वो ये रहता है कि यहाँ पर आपको 48 मेगापिक्सल का अलग से सेंसर दे रखा होता है। तो आप सीधी सी बात है, यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है तो एक बार टेस्ट करना तो बनता ही है। तो मैं यहाँ पर 48 मेगापिक्सल से क्लिक करा लेता हूँ इमेज को, और अब मैं जूमिंग क्वालिटी को कंपेयर कराता हूँ। हालांकि शार्पनेस वगैरह तो सब कुछ लगभग इक्वल ही रहती हैं, लेकिन जूमिंग क्वालिटी कहाँ तक कमाल की रहेगी ये चीज़ हम लोग को यहाँ पर देखनी होगी। तो देख सकते हैं M01 बिल्कुल लगातार कॉम्पीट कर रहा है। अगर हम जूम कराते जा रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि कहाँ वो थर्टीन मेगापिक्सल और कहाँ वो 48 मेगापिक्सल।
एक आ, मैं यहाँ पर छोटा सा अपना ओपिनियन देना चाहता हूँ। 13 मेगापिक्सल का ज़रूर है यहाँ पर आपका M01, लेकिन एकदम बराबरी में टक्कर ले रहा है आपका 48 मेगापिक्सल के। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर कहीं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है कि भले ही यहाँ पर आपका जो सेंसर है वो इतना पावरफुल नहीं है, लेकिन क्वालिटी में किसी भी तरीके का समझौता नहीं किया जा रहा है। इससे पहले अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर फटाफट एक बार सेल्फी के बारे में, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा कमाल की लगने वाली है। तो जल्दी जल्दी दोनों से एक एक सैंपल को क्लिक करते हैं और सेल्फी में भी आपको बड़े अंतर देखने को मिल सकते हैं। तो फटाफट एक एक जल्दी जल्दी हो जाए सेल्फी। तो दोस्तों यहाँ पर सेल्फी हो गई है हमारी क्लिक और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे काफ़ी सारे डिफरेंसेस जो कि मुझे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा क्लियरली समझ में आ रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग बात करते हैं भाई कलर कॉन्ट्रास्ट की, तो लगभग लगभग आपको एक जैसा ही देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि बहुत बड़े अंतर यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं, हालांकि सेंसर में आपको बड़े अंतर देखने को मिले हैं, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे दोनों स्क्रीन को अगल बगल लगा के तो आप देख सकते हैं कि कोई बहुत बड़ा अंतर आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। लगभग आप देख सकते हैं शार्पनेस इक्वल रहती है, आपकी जूमिंग क्वालिटी भी आपको काफ़ी ज़्यादा इक्वल देखने को मिलेगी। लेकिन हालांकि नोट 8 थोड़ा सा आगे निकल जाता है क्योंकि सेंसर पा-, सेंसर पावरफुल रहता है इसका, लेकिन शार्पनेस कहीं ना कहीं मुझे इक्वल ही देखने में यहाँ पर लग रही है। तो ये कमाल की बात रहती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा डीपली। मुझे यहाँ पर दोनों के सैंपल में कोई बहुत बड़ा अंतर देखने को नहीं मिला है, बस जो डिस्प्ले का अंतर है उसको अगर हम किनारे कर दें तो आपको लगभग लगभग यहाँ पर जो सैंपल है वो इक्वल ही देखने को लगेंगे। तो मुझे ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी है। अब बात करते हैं थोड़ा सा अनबेस्ड कंपैरिजन की, जो कि आ जाता है भाई इनके फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक को लेकर। फिंगरप्रिंट स्कैनर, स्कैनर तो यहाँ पर आपका M01 में दे नहीं रखा होता है, तो ये एक थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ रहती है। लेकिन यहाँ पर अगर हम नोट 8 के फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा क्विक होता है, हालांकि एक डिले देखने को मिला है लेकिन काफ़ी ज़्यादा क्विक रिस्पॉन्स करता है। लेकिन यहाँ पर फेस अनलॉक को देखें तो आप जैसे ही इसे ओपन करके अपनी तरफ लाते हैं तो लगभग लगभग साथ में ओपन हुए हैं। एक बार फिर से सेकेंड टाइम ट्राई करके देखते हैं और आप जैसे ही देखेंगे तो लगभग साथ में ओपन हो रहे हैं, कोई बहुत बड़ा अंतर आपको देखने को नहीं मिला है। एक बार फाइनल ट्राई करके देखते हैं और लगभग लगभग साथ में ओपन हो रहे हैं, लेकिन स्पीड अगर देखी जाए तो हो सकता है नोट 8 में आपको थोड़ी सी ज़्यादा लग जाए। तो कमाल के रहते हैं दोनों ही फ़ोन। अब फटाफट हम लोग जो है इनके कुछ पिक्चर सैंपल्स को देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं कि कौन सा फ़ोन इसमें आपके लिए बेटर रहेगा।
तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपने देखे होंगे इसके कुछ पिक्चर सैंपल्स। एक बड़ा अंतर यहाँ पर आपको देखने को मिला दोनों के ही कैमरा क्वालिटी में। हालांकि मैं अगर बात करूँ Redmi Note 8 की तो लगभग छः महीने पहले ये लॉन्च हुआ था या फिर उससे भी ज़्यादा ये मॉडल पुराना है, लेकिन M01 अभी पिछले ही कुछ समय पहले ही लॉन्च हुआ है। तो ऐसे में मैं अगर कंपैरिजन देखा जाए तो एक तरीके से अनबेस्ड कंपैरिजन हो जाता है, लेकिन फिर भी मुझे दोनों की ही परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा आपस में कॉम्पिट करते हुए दिखी। हालांकि यहाँ पर 48 मेगापिक्सल का सेंसर था, लेकिन यहाँ पर 13 मेगापिक्सल का सेंसर होने के बावजूद भी दोनों मॉडल आपस में एक दूसरे को कॉम्पीट कर रहे थे। ये चीज़ कहीं ना कहीं मुझे पसंद आती है कि आगे आने वाले समय में आपको कुछ बेहतरीन चीज़ें देखने को मिलेंगी दोनों ही ब्रांड्स में। लेकिन यहाँ पर मुझे दोनों के ही कैमरास काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगे हैं, लेकिन ये फैसला मैं आप पर छोड़ता हूँ कि आपको किस मॉडल का कैमरा सबसे ज़्यादा पसंद आया है, ये बात आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सेल्फी के मामले में भी यही कहेंगे कि सेंसर में तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा डिफरेंसेस देखने को मिले हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप इनकी क्वालिटी को देखेंगे तो आपस में बहुत ज़्यादा मैच होती हैं, मतलब बहुत बड़ा डिफरेंसेस आपको देखने को नहीं मिले हैं। हालांकि ब्राइटनेस के मामले में कहीं ना कहीं थोड़ा सा सैमसंग थोड़ा सा नीचे आ जाता है, लेकिन Redmi Note 8 काफ़ी ज़्यादा कमाल की परफॉर्मेंस देता है ऐसी सिचुएशन में। तो आपको इन दोनों में से कौन सा कैमरा बेहतर लगा है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करते हैं फास्ट चार्जिंग में, एक आपको बड़ा अंतर देखने को मिल गया है कि Note 8 में आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। वहीं दोस्तों यहाँ पर आपको एकदम स्टैंडर्ड चार्जिंग देखने को मिलती है। बैटरी हालांकि इक्वल रहती है, डिस्प्ले में आपको अंतर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन रहता है, साइज भी थोड़ा सा बड़ा रहता है, यहाँ पर साइज थोड़ा सा स्टैंडर्ड साइज रहता है और एच डी प्लस का रेजोल्यूशन रहता है। तो ये सारे डिफरेंसेस आपको देखने को मिले हैं। यहाँ पर प्रोसेसर के मामले में भी मैं यही कहूँगा कि आप इससे बहुत कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। आ, लेकिन मैं ये कहूँ कि गेमिंग वगैरह क्या इससे की जा सकती है, तो मैं यही कहूँगा कि आप फिर Redmi Note 8 ट्राई करके देख सकते हैं इसकी कंपैरिजन में। तो कहीं ना कहीं ये एकदम बेसिक प्रोसेसर हो जाता है, लेकिन यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा एडवांस प्रोसेसर तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ आपको गेमिंग वगैरह यहाँ पर अच्छी देखने को मिलेंगी। अगर आप इसका गेमिंग टेस्ट देखना चाहते हैं तो उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, और अगर आप इसका अलग से Camera Test देखना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, जल्द ही मिलते हैं आपको कुछ बेहतरीन मॉडल्स की Unboxing के साथ। फिलहाल तब तक के लिए हमको इजाजत दीजिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।